Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का, हाँ जी, सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। साथ ही साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी होंगे स्वस्थ, खुश और प्रसन्न। प्यारे बच्चों, Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन 100% फ्री प्रोवाइड करता है। भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म जो किसी भी तरह से पेड सब्सक्रिप्शन की बात नहीं करता है। बस आपको करना क्या है, आपको देखना है वीडियो ध्यान से, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और अधिक से अधिक शेयर करना है ताकि आपके सभी जो दोस्त हैं, जो भी फ्रेंड्स हैं, उनको भी पता चल जाए कि कक्षा सातवीं की अब हिंदी भी आ गई है। तो आप बताइएगा अपने अपने विचार, अपने आपको कैसा लग रहा है हिंदी पढ़कर कक्षा सातवीं की, ये सब मैं आपके विचारों को जानना चाहती हूँ। जो भी आप कमेंट में देखिए, कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, पूरा दिया है कमेंट सेक्शन में आप अपने बातों को लिख सकते हैं, लग कैसा रहा है और क्या चाहते हैं आप, ये सब कुछ अपने नाम के साथ जरूर लिखकर भेजिएगा। चलिए तो अब हम चलते हैं अपने इस वीडियो की तरफ। हमने अपनी पाठ्य पुस्तक किसलय के कितने पाठ पूरे कर लिए हैं? दो। पहला पाठ हमने पढ़ा मानव बनो, दूसरा हमने पढ़ा नचिकेता। तीसरा पाठ हमने शुरू कर लिया है पुष्प की अभिलाषा, जो लिखा है माखन लाल चतुर्वेदी जी द्वारा। माखन लाल चतुर्वेदी जी का जन्म कब हुआ, कोई बताएगा? हाँ, अठारह सौ नवासी में। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। कहाँ हुआ? मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के बाबई गांव में। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो अब हम चलते हैं इसी पाठ के प्रश्न उत्तरों की तरफ। अब मैं जानना चाहूंगी, देखना चाहूंगी कि कौन कौन है जो इन प्रश्नों के सही उत्तर दे सकते हैं। ठीक है, हम्म, निम्नलिखित पंक्तियों के भावार्थ स्पष्ट कीजिए। अब आपको बताना है भावार्थ। चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चहूं भाग्य पर इठलाऊं, चढ़ूं भाग्य पर इठलाऊं। क्या कहना चाहा है इन पंक्तियों के माध्यम से कवि ने, बताइए क्या कहना चाहा है कवि इन पंक्तियों के माध्यम से, क्या कहना चाहते हैं? चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं भाग्य पर इठलाऊं। तो जब हम करते हैं भावार्थ तो हमें बताना होता है कि इस पंक्ति में क्या भाव छुपा हुआ है। क्या आपको पता है ये कौन सी कविता की है? अरे हाँ भाई, पुष्प की अभिलाषा। कवि कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी। तो माखनलाल चतुर्वेदी जी ने यहाँ पर पुष्प की इच्छा, पुष्प की अभिलाषा को व्यक्त किया है कि एक पुष्प या एक फूल ये कदापि नहीं चाहता कि मैं सम्राटों के शव पर चढ़कर अपने आप पर गर्व करूं।
चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं भाग्य पर इठलाऊं। ना मैं सम्राटों के शव पर चढ़कर अपने आप पर गर्व करूंगा और ना ही देवताओं के सिर पर चढ़कर अपने आप पर इठलाऊंगा। ठीक है, तो पुष्प यहां पर कहना यही चाहता है कि हे प्रभु, हे हरि, हमारी अभिलाषा सम्राटों के मृत शरीर पर डाले जाने की नहीं है। ना तो हम ये चाहते कि हमारी जो इच्छा या अभिलाषा है वो सम्राटों के सिर पर या सम्राटों के शव पर चढ़ने की हो, ठीक है, और ना ही देवताओं के सिर पर चढ़कर अपने को भाग्यशाली माने, ऐसी ही हमारी अभिलाषा नहीं है। मैं ये भी नहीं कहता, पुष्प यहां कहता है कि मैं ये भी नहीं कहता कि मैं देवताओं के सिर पर चढ़कर अपने आप पर इठलाऊं, ये भी मेरी इच्छा नहीं है। ठीक है, प्रस्तुत पाठ में मैं शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है बताओ? मैं फूल के लिए, पुष्प के लिए, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, पुष्प के लिए। हे वनमाली, मुझे तोड़कर उस रास्ते पर फेंक देना जिस रास्ते से होकर अपनी मातृभूमि पर मातृभूमि पर शीश चढ़ाने वाले वीर जाते हैं। क्या कहा? हे वनमाली, मुझे तोड़कर उस रास्ते पर फेंक देना जिस रास्ते से होकर अपनी मातृभूमि पर शीश चढ़ाने वाले वीर जाते हैं। उपर्युक्त भाव पाठ की जिन पंक्तियों द्वारा अभिव्यक्त हुआ है, उपर्युक्त भाव की जिन पंक्तियों द्वारा अभिव्यक्ति होती है उन पंक्तियों को लिखिए और आप बताइए जल्दी से, बिना किताब के देखे, किताब में देखकर नहीं। ये पंक्तियां कौन सी हैं जिनका भाव है कि हे वनमाली, मुझे तोड़कर उस रास्ते पर फेंक देना जिस रास्ते से होकर अपनी मातृभूमि पर शीश चढ़ाने वाले वीर जाते हैं। हम्म, बताओ बताओ। मुझे तोड़ लेना वनमाली, ठीक है, मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ में देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाएं वीर अनेक। यही है पंक्तियां। और आपसे मैं एक और कहना चाहती हूं बात कि आपको ये कविता पूरी याद करना है और जो सबसे पहले याद करेगा वो मुझे बता देगा कमेंट सेक्शन में।
फिर मैं बहुत सारी तालियों के साथ और आपका वीडियो में नाम लेकर आपको बहुत सारी बधाइयां दूंगी और बहुत सारी शुभकामनाएं दूंगी। प्यारे बच्चों, जब हम कविता लिखने की या याद करने की बात आती है तो उससे पता है हमें क्या पता चलता है? उससे हमें पता चलता है कि हमारी स्मरण शक्ति सही है। यदि कोई कहता है कि अरे मैडम हम याद नहीं कर पाएंगे, इसका मतलब हम प्रयास ही नहीं करना चाहते और हमने पहले ही हथियार डाल दिए। कोशिश तो करना है, युद्ध क्षेत्र में गए नहीं और हार पहले ही मान ली। कोशिश करो। छोटी सी कविता है, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं, चाहे नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं। ठीक है, इस तरह से आपको कविता याद करनी है। जिसको याद हो जाए वो जरूर बताना मुझे कि याद हो गई है। और जब कभी हम लाइव क्लास में मिलेंगे तो मैं आपसे तुरंत वो लिखवाने की कोशिश भी करूंगी और आप लिखकर बताएंगे। तो मेरे बच्चों ध्यानपूर्वक बताना कि आपको याद हो गई है क्या। तो मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ में देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाएं वीर अनेक। अगला है, भाग्य पर इठलाऊं का कौन सा अर्थ ठीक लगता है? अब पुष्प ने कहा है कि चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं, भाग्य पर इठलाऊं। पुष्प क्या कहता है? पुष्प ये कहता है कि मैं ये नहीं चाहता कि मैं देवताओं के सिर पर चढ़कर अपने भाग्य पर इठलाऊं, इतराऊं खुद पर। तो यहां पर कौन सा कथन इसको सही से परिभाषित करता है? पहला दिया है भाग्य पर नाराज होना, दूसरा दिया है भाग्य पर गर्व करना, तीसरा दिया है भाग्य पर विश्वास न करना। तो भाग्य पर इठलाऊं का क्या अर्थ हो सकता है? क्या भाग्य पर नाराज होना? बिल्कुल नहीं। इठलाना, भाग्य पर गर्व करना या फिर भाग्य पर विश्वास न करना। यही होना चाहिए कि भाग्य पर गर्व करना। मैं ये भी नहीं कहता कि मैं देवताओं के सिर पर चढ़कर अपने आप पर गर्व करने लगूं, मेरी इच्छा ये भी नहीं है। पुष्प की अभिलाषा क्या है कि वो किसके पथ पर बिछ जाए? वीरों के। हम्म, भाग्य पर गर्व करना ही सही जवाब है। चाह नहीं पद कवि की किस तरह की भावना को व्यक्त कर रहा है? अब बताओ। जैसे हम नहीं कहते कि चाहे वो काम करो चाहे ये काम करो, तो यहां पर चाहे या चाह किस संदर्भ में हम प्रयोग करते हैं कि तुम्हें ये काम करना है या वो, चाहे तुम ये करो चाहे वो करो, इसका अर्थ है क्या? और यहां दिया है चाह नहीं पद कवि की किस तरह की भावना को व्यक्त कर रहा है। प्रश्न बहुत, उत्तर बहुत छोटा है, लेकिन इसका उत्तर होगा क्या, कौन बताएगा?
चाह नहीं पद कवि की किस तरह की भावना को व्यक्त कर रहा है। शब्दार्थ जो प्रथम वीडियो था उसमें जो शब्दार्थ थे वो आपने सुने थे ध्यान से? हम्म बताओ, शब्दार्थ सुने थे जिसमें चाह का अर्थ क्या था? इच्छा, चाहना। तो यहां पर पुष्प की अभिलाषा कविता में कवि माखनलाल चतुर्वेदी जी ने इन भावनाओं को व्यक्त किया है कि यदि मैं पुष्प होता तो मेरी चाह यह नहीं होती कि मैं किसी सुंदरी के बालों में लगकर उसके बालों की शोभा बढ़ाऊं। समझ में आया? यहां कवि ने अपनी इच्छा व्यक्त की है पुष्प के माध्यम से कि यदि मैं पुष्प होता, ठीक है, यदि मैं पुष्प होता तो मैं क्या करता। यहाँ पर जो भी कवियों द्वारा रचनाएं की जाती हैं, कहानियां लिखी जाती हैं, तो हम ये नहीं कह सकते कि भाई बस सब कुछ कोरी कल्पना है। जब कवि रचना करता है तो कहीं ना कहीं उसकी भावनाएं, उसके व्यक्तित्व में जो झलकता है वही उसकी कलम में लिख देती है। समझ में आया बेटा? तो यहाँ कवि ने, कविता में कवि माखनलाल चतुर्वेदी जी ने इन भावनाओं को व्यक्त किया है कि यदि मैं पुष्प होता तो मेरी ये चाह कदापि नहीं होती, बिल्कुल नहीं होती कि मैं किसी सुंदरी के बालों में लगकर उसके बालों की शोभा बढ़ाऊं। कवि ने यहां पर अपने आप को पुष्प मानकर यह सोचा है कि यदि मैं पुष्प होता तो मेरी अभिलाषा क्या होती। तो यहां पर कवि की देशभक्ति की भावना व्यक्त होती है, प्रकट होती है ना, होती है कि नहीं? यस, ठीक है। तो यहाँ पुष्प के माध्यम से, अब यहाँ पुष्प तो बोल नहीं रहा है, बोला किसने? कवि ने। तो इच्छा किसकी है? कवि की। अगला है, बड़े बड़े सम्मान पाने की बजाय पुष्प उस पथ पर फेंका जाना क्यों पसंद करता है जिस पर मातृभूमि के लिए अपना सर्वस्व अर्पण करने वाले वीर जाते हैं। अपने विचार व्यक्त कीजिए। ये भी सही है, बड़े बड़े सम्मान उसको मिल रहा है, भाई तुम वीरों के, मतलब जो सम्राट हैं उनके जो युद्ध क्षेत्र में जो मारे गए या सम्राटों के शव पर चढ़ने का दिया जा रहा है, पुष्प को वो भी पसंद नहीं। उससे कहा जा रहा है देव कन्याओं के बालों में तो गुथ जाओ, उनकी शोभा बढ़ाओ, उसको वो भी पसंद नहीं। साथ ही साथ उसने ये भी कहा है, चाहे नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं, भाग्य पर इठलाऊं, ना ही मुझे देवताओं के सिर पर चढ़कर खुद पर गर्व करना है। क्यों? क्यों? प्रश्न यही पूछा जा रहा है कि बड़े बड़े सम्मान पाने की बजाय पुष्प उस पथ पर फेंका जाना क्यों पसंद करता है जिस पथ पर मातृभूमि के लिए अपना सर्वस्व अर्पण करने वाले वीर जाते हैं। अपने विचार व्यक्त कीजिए। वो इसीलिए क्योंकि ये बाकी के जो सम्मान हैं वो देखो, ध्यान से देखना आप। <clears throat> बड़े बड़े सम्मान पाना या बड़ों से सम्मानित होना मानव धर्म है। बड़े बड़े सम्मान पाना या इस तरह की बातें करना, ये सब मानव धर्म है, लेकिन सबसे बड़ा धर्म है देश धर्म। सबसे बड़ा धर्म है मातृभूमि की रक्षा, उसके प्रति देशभक्ति की भावना, अर्थात मातृभूमि के प्रति धर्म का पालन करना ही सबसे बड़ा धर्म है। मातृभूमि की रक्षा करना सबसे बड़ा धर्म है। अतः पुष्प को चाह है, चाह मतलब इच्छा है कि यदि मैं अपनी मातृभूमि के रक्षक वीरों के पैर को कुछ राहत पहुंचा सकूं तो हमारी सार्थकता सर्वोपरि होगी। क्योंकि जो मातृभूमि की रक्षा के लिए जा रहे हैं ना वीर, वो नंगे पांव जा रहे हैं, उन्हें अपने शरीर की कोई चिंता नहीं है। लेकिन पुष्प यहाँ चाहता है कि मैं उनके रास्ते में बिछना चाहता हूं ताकि उनके पांवों को कुछ कोमलता का तो एहसास हो सके, ताकि उनके पैरों को कुछ राहत तो मिल सके। इसलिए वो बड़े-बड़े सम्मान पाकर भी उनमें शामिल नहीं होना चाहता, बल्कि देशभक्त जो हैं, जो मातृभूमि के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करने जा रहे हैं, उनके रास्ते में बिछना चाहता है। ठीक है, समझ आया? चलो आगे चलते हैं। अगला है, पुष्प की भांति आपकी भी कोई अभिलाषा होगी, उन्हें दस वाक्यों में लिखिए। क्या आपकी भी इच्छा है पुष्प की तरह? अब आप सोच रहे होंगे पुष्प की तरह हमारी अभिलाषाएं तो नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ तो अभिलाषाएं होंगी, कुछ तो इच्छाएं होंगी कि आप क्या करना चाहते हैं। अभी सातवीं में आ गए हैं ना, मिडिल सेक्शन में आ गए हैं आप, फिर हाई में जाएंगे, फिर हायर में जाएंगे, फिर अपनी विद्यालय की जो शिक्षा है उसको पूरी करके फिर कॉलेज में प्रवेश करेंगे। लक्ष्य, उद्देश्य, कुछ गोल, गोल सेट किया? यदि नहीं तो और बताइए आपकी क्या इच्छा है। क्या आपकी इच्छा है मैं बड़े होकर ये बनना चाहता हूं, मैं बड़े होकर ये करना चाहती हूं, क्या है बताइए। यहां पर हम जान लेते हैं, आप अपनी अपनी इच्छा को जरूर लिखकर बताइएगा। पुष्प की भांति मेरी भी अभिलाषा है कि मैं भी देश रक्षार्थ देश का सिपाही बने। वाओ, मेरी भी इच्छा है कि मैं पुष्प की तरह देश की रक्षा का जिम्मा अपने हाथों लूं। देश रक्षार्थ, रक्षार्थ का अर्थ समझते हो बेटा? रक्षार्थ का अर्थ होता है रक्षा के लिए। रक्षार्थ अर्थात रक्षा के लिए, ठीक है।
तो पुष्प की भांति मेरी भी अभिलाषा है कि मैं देश रक्षार्थ देश का सिपाही बनूं। आप में से कौन है जो देश का सिपाही बनना चाहता है, मुझे जरूर बताना बेटा। मेरे भैया हैं, हाँ, इसलिए मुझे मतलब देशभक्ति और सेना, सिपाही, फौजी पूजती हूँ मैं, सल्यूट करती हूँ, सलाम करती हूँ दिल से। आप में से बताइए बड़े होकर कौन-कौन देश की रक्षा के लिए सिपाही बनना चाहता है, या आपके परिवार में क्या कोई है फौजी? या सिर्फ हम ये नहीं कहेंगे, ये नहीं है कि आप ये मत सोचना कि सिर्फ देश का सिपाही बनेंगे तभी हम देश की रक्षा कर पाएंगे। ये तो सर्वोत्तम कार्य है ही, लेकिन इसके अलावा भी हम जो भी कार्य करते हैं उनको पूरी ईमानदारी, लगन और समर्पण भावना के साथ करते करते भी हम देश की सेवा करते हैं। कभी भी अपने काम को नज़रअंदाज ना करना भी देश सेवा है, अपने काम को पूरी ईमानदारी से करना भी देश रक्षा है। ठीक है, चलिए, तो मेरा मेरे शरीर का एक एक बूंद देश की रक्षा में लगे, हम अपने देश के गौरव को बढ़ाएं, हम अपनी मातृभूमि के सम्मान को बढ़ावें, भारत माता को कलंकित करने वालों के सिर को कुचल डालें। आ, वो आपने सुना है ना कि आ, हाथ अगर हाथ उठ काट दो, अगर छू ना पाए ना सीता का दामन कोई, राम भी तुम तुम ही लक्ष्मण साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। काट दो गर अगर हाथ उठने लगे, छू न पाए ना सीता का दामन कोई, राम तुम हो तुम ही लक्ष्मण साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। है ना, कैफी आजमी जी द्वारा रचित है ना ये। हकीकत हकीकत मूवी है, फिल्म है, उसमें ये गाना, और ये कक्षा दसवीं bihar board की किताब में है, आप पढ़ेंगे आगे, बहुत ही अच्छी रचना है, उसको हम पढ़ेंगे दसवीं में। आप देखना, जब दसवीं में आओगे ना तब ये देखना, बहुत ही अच्छा है, इस पर वीडियो भी बना चुकी हूं मैं। तो बहुत सुंदर रचना है कि जो वीर सपूत हैं, और वो भी आपने सुना होगा, अपनी आजादी को हम हरगिज मिटा सकते नहीं, सर कटा सकते हैं लेकिन सर झुका सकते नहीं। सुना है ना, अपनी आजादी को हम हरगिज मिटा सकते नहीं। तो देश की रक्षार्थ जो सेना, जो सिपाही, जो फौजी बढ़ चढ़कर भाग लेते हैं और अपने आप को समर्पित कर देते हैं, उनके लिए तो कोटि कोटि नमन है, उनके परिवार वालों को कोटि कोटि नमन है, शत शत प्रणाम है। एक अच्छा भारतीय होने के नाते सदैव हमारे मन में सम्मान की भावना होनी चाहिए उन सबके प्रति। तो भारत माता को कलंकित करने वालों के सिर हम कुचल डालें, ये भी हमारी इच्छा है।
देश प्रेम को छोड़कर तुच्छ मानव के प्रति हमें प्रेम ना हो। अर्थात देश प्रेम ही सबसे बड़ा प्रेम है। देशभक्ति की भावना, देश प्रेम की भावना हमें ऊंचाइयों तक ले जाती है। समझ में आया? देश प्रेम जो मानव प्रेम है वो अच्छी बात है, मानव के दिल में मानव के प्रति प्रेम होना चाहिए, लेकिन मानव के मन का जो प्रेम है वो स्वार्थ में डूब जाता है। मनुष्य स्वार्थवश होकर उसको प्रेम का नाम दे देता है। जिसके मन में देश प्रेम की भावना है वो सच्ची भावना ही उसको सच्चा देशभक्त बनाती है और उसे फिर देशभक्ति से ऊपर कुछ नहीं दिखाई देता। जब जब मैं जन्म लूं, मातृभूमि की रक्षा करते हुए ही मरूं। वो भी आपने अवश्य सुना होगा। दस दस को एक ने मारा, फिर गिर गए होश गंवा के। जब अंत समय आया तो कह गए कि अब मरते हैं, खुश रहना देश के प्यारो, अब हम तो सफर करते हैं, ऐ मेरे वतन के लोगों। ऐसे ऐसे गीत हैं, ऐसी ऐसी भावनाएं व्यक्त होती हैं कि हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। संदेशे आते हैं, वो भी आपने सुना होगा। ऐ गुजरने वाली हवा जरा, मेरा इतना काम करेगी क्या, मेरे गांव जा, मेरे दोस्त को सलाम कर। वहीं थोड़ी दूर है घर मेरा, जहाँ रहती है मेरी बूढ़ी माँ, मेरे माँ के चरणों को छू के तू। मतलब एक एक शब्द एक एक रोंगटे खड़े कर देता है हमारे। तो बेटा देशभक्ति की भावना जब हमारे दिल में जागृत होती है, उससे बढ़कर हमें कुछ नहीं दिखाई देता। जब जब मैं जन्म लूं, मातृभूमि की रक्षा करते हुए ही मरूं, इससे ही जन्म सफल होता है। अतः भगवान से मेरी प्रार्थना है, हे हरि, देश धर्म पर मैं बलि बलि जाऊं। जब भी मुझे जन्म मिले मैं एक सच्चा देशभक्त ही बनूं। अर्थात मातृभूमि की रक्षार्थ मैं बार बार बलिदान हो जाऊं। ये मेरी अभिलाषा है, ये मेरी इच्छा है। अगला है व्याकरण से, भाग्य शब्द के पहले सौ उपसर्ग लगाने से सौभाग्य शब्द बन जाता है। इसी प्रकार नी, दुख, अन उपसर्ग लगाकर प्रत्येक शब्द से दो दो शब्द बनाइए। अब जो उत्तर है वो तो हम देख ही लेंगे, लेकिन फिर भी आप नी, दु, अन, आप अपने अनुसार बताइए कि इनसे क्या-क्या शब्द बन सकते हैं। नी उपसर्ग लगाना है, उपसर्ग मतलब जो पहले लगते हैं, शब्द से पूर्व जो वाक्य शब्दांश लगाए जाते हैं उनको उपसर्ग। तो नी धन शब्द निशब्द हो जाएगा, ठीक है, निशब्द हो जाएगा, <laughs> निशब्द हो जाएगा, निशब्द, निशब्द ऐसा हो जाएगा। क्या ये सही है? और नी, नी, नी से और क्या बनेगा?
हम्म चलो और देखते हैं। दुख, दुख, यहाँ पर दुख, दुख हो जाएगा, अनजान हो जाएगा, अन धन जान, अनजान हो जाएगा। तो अब हमें बनाना है दो दो शब्द, तो हम देखते हैं कि किस तरह से इन्होंने बनाया है। नी हत्था, निशान, निशब्द। तो नी देखो अभी हम इसको हटा देते हैं। नी धन हत्था, निहत्था, नी धन शान, निशान। इसको कैसे करेंगे हम? नी धन हत्था, ठीक है, निहत्था। नी धन शान, निशान। दुख, अच्छा दुह है बेटा वो, दुष। जहां भी परसर्ग जो आहा की मात्रा लगी रहती है उसमें शा और शा का स्थान ले लेता है वो, ठीक है। दुष्कर्म, दुश्मन, दुस्साहस, ये सब आ जाएंगे इसमें। अन, अनावश्यक, अनुत्तीर्ण, ये आ जाएंगे अन से, अन धन आवश्यक, अन धन उत्तीर्ण। अब आप कहेंगे यहां तो अनु है, लेकिन इसको इस तरह से लिखेंगे, अन धन उत्तीर्ण, ठीक है, इस तरह से। समझ में आया? आशा करती हूँ बहुत ध्यान से आपने सुन लिया है। और उपसर्ग प्रत्यय से संबंधित और भी आपको जानकारी चाहिए तो आप अवश्य लाइव क्लास भी होती है हर शुक्रवार को शाम साढ़े सात बजे, तो आप लाइव क्लास भी ज्वाइन किया कीजिए ताकि आपको भी व्याकरण से संबंधित कुछ विशेष जो बातें होती हैं उनके बारे में पता चल सके। प्यारे बच्चों, बने रहना Magnet Brains पर, जो कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की online school education, best education hundred percent free provide करता है। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Bye bye, thank you so much.